अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं कि जो हमारी फैंटेसी स्टोरीज़ होती हैं उसके मकासद क्या होते हैं और उसके कॉमन थीम्स क्या होते हैं। जब हम फैंटेसी स्टोरीज़ पढ़ते हैं तो हमें बहुत से कुछ बेसिक थीम्स का पता चलता है जो कि मोस्टली फैंटेसी स्टोरीज़ के अंदर मौजूद होती हैं, स्पेशली Modern Fantasy के अंदर। तो हमारे पास इस वक्त सिक्स बेसिक मोटिव्स हैं जो कि हम देख सकते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म की फैंटेसी स्टोरीज़ में आपको नज़र आएंगे। और उसका सबसे पहला जो मोटिव होता है या थीम होता है मोस्टली फैंटेसी स्टोरी में, इट्स अ मैजिक और it's a very common element. और हम एक्चुअली मैजिक की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकते कि ये कैसे होता है, ये क्यों होता है। एक्सप्लेनेशन मोस्टली साइंटिफिक होती है और मैजिक बिल्कुल कोई साइंटिफिक रियलिटी नहीं है। सो, uh, बस ये होता है और they have some kind of powers to do a magic. So ये हमारा पहला मोटिव, हमें पहला थीम नज़र आता है। दूसरा इंपॉर्टेंट थीम जो हमें फैंटेसी में नज़र आता है वो होती है दूसरी दुनियाएँ, अदर वर्ल्ड्स। अब आ, जो उनकी जियोग्राफी होती है, जहाँ उनका कॉस्मोस होता है, it is actually different than our reality, our world, our cosmos, जिसके अंदर किसी भी किस्म का मैजिक पॉसिबल हो सकता है और उसकी कोई डेफिनेशन या एक्सप्लेनेशन मौजूद नहीं होती। सो uh, बुनियादी तौर पे जितना नरेटिव होता है जिसके अंदर वो दुनियाएँ बनाई गई होती हैं, दैट इज़ ऑल इमेजिनेटिव और वो मेकअप वर्ड्स होती हैं। uh, कई दफ़ा कैरेक्टर्स को दिखाया जाता है कि वहाँ से एलियंस आ रहे हैं या दूसरी दुनिया की मखलूक आ रही है। कई दफ़ा ये दिखाया जाता है कि दूसरी दुनिया का गेटवे खुल गया और जो ह्यूमन है वो उस दुनिया में जा रहा है। This kind of characters we can simply see in fantasy novels and fantasy stories. तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ हमें फैंटेसी स्टोरी में हीरोइज्म दिखता है। हीरोइज्म के अंदर जो मोस्ट कॉमन एलिमेंट्स आते हैं वो ये आते हैं कि वो किसी एडवेंचर पे जाता है और फिर वो वापस आता है और फिर एक नए एडवेंचर पे जाता है। So it's a cyclical process. और इसके अंदर हमारे पास उसके हीरो के जो मिशन है उसके अंदर कुछ मेन कंपोनेंट हमें फैंटेसी स्टोरीज़ में नज़र आते हैं जो इसी सीक्वेंस में मोस्टली कहानियों में चलते हैं। पहला ये कि वो अनसेफ जगहों पे जाता है, अनफेमिलियर जगहों पे जाता है, आ, वो नए और डेंजरस चीज़ों के साथ इनकाउंटर करता है, ऐसे इन्वायरमेंट में जाता है जो कि अनफेमिलियर हो सकते हैं, डेंजरस हो सकते हैं। आ, जब वो वहाँ जाता है तो उसे किसी प्रोटेक्टिव फिगर की असिस्टेंस की ज़रूरत होती है या सुपरविजन की ज़रूरत होती है जो उसे बताता है इस दुनिया में जाके तुमने क्या करना है, कैसे करना है। आ, उसके बाद जब वो उस एडवेंचर से वापस आ रहा होता है या उस एडवेंचर से गो थ्रू कर रहा होता है तो उसके अंदर एक मेच्योरिटी डेवलप होती है और फिर वो वापस अपने घर आ जाता है। चौथा इंपॉर्टेंट थीम जो कि फैंटेसी स्टोरीज़ के अंदर मौजूद हो सकता है वो है स्पेशल टाइप के कैरेक्टर्स होते हैं। आ, इस वक्त की जो हमारी मॉडर्न फैंटेसी स्टोरीज़ हैं उसके अंदर हमें बहुत से मिथोलॉजिकल कैरेक्टर्स मिलते हैं। आ, ये कैरेक्टर हमारे मिथिकल स्टोरीज से रिलेटेड हैं, पुरानी मिथिकल कहानियों से। आ, और ये कैरेक्टर्स जो हैं आपको या तो ये वहाँ से मिलेंगे या आपके जो जिस किसी ने वो कहानी लिखी है ऑथर उसकी टोटली इमेजिनेशन के ऊपर बेस कर रहे होते हैं। अब किस किस्म के कैरेक्टर्स हमारे पास होते हैं? हमारे पास विजर्ड्स होते हैं, हमारे पास ड्वार्फ्स होते हैं, एल्व्स होते हैं, हॉबिट्स होते हैं, विचेस होती हैं और उगर्स होते हैं, वैम्पायर्स होते हैं। ये सारे के सारे इमेजिनरी कैरेक्टर्स हैं जो कि आपको मिथोलॉजी में भी मिल जाएंगे और आपको नई फैंटेसी के अंदर भी मिल जाएंगे। गुड एंड ईवल इसका होना बहुत ही ज़रूरी होता है फैंटेसी कैरेक्टर के अंदर, और क्योंकि इसकी स्ट्रॉन्ग मिथिकल फाउंडेशन है तो उसके अंदर ये जो थीम है ये इस तरीके से मैनिफेस्ट होते हैं कि वो जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है अच्छे और बुरे के दरमियान वो बताता है कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है, अच्छा कैसे करता है और बुरा कैसे करता है। Last, fantastic objectives. Mythical characters के साथ साथ आ, अब मैजिकल ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो फैंटेसी स्टोरीज़ का हिस्सा हो सकते हैं। अब आपने बहुत सी फैंटेसी स्टोरीज़ पढ़ी होंगी और उसके अंदर देखा होगा कि जैसे झाड़ू है वो उड़ा, इट्स अ ब्रूम। आपके पास सोर्ड्स होती हैं जो मैजिकल सोर्ड्स हो सकती हैं और सिल्वर स्लीपर्स हो सकते हैं, जैसे कि हम uh, बहुत सी आ, जो हमारी फेरी टेल्स हैं उसके अंदर हम पढ़ रहे होते हैं। रिंग हो सकती है, कोई मैजिकल रॉब हो सकती है, किसी भी किस्म की जो चीज़ हो सकती है वो मैजिकल हो सकती है और उसको हम फैंटास्टिकल ऑब्जेक्ट करते हैं जो कि किसी ना किसी तरह एक नई फॉर्म में आ जाता है और वो उस हीरो की मदद करता है उस क्वेस्ट को अचीव करने में। These are the six important motifs that we can find it out in fantasy stories, and uh, you can read it out and find them.